हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और simplesaralkitchen में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूं vegetable pulao. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही खुशबूदार ये बनते हैं और इसका एक एक दाना चावल का बिल्कुल खिला खिला बनेगा, आप देख ही सकते हैं। तो इस तरीके से बनाने के लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने लिया है रोज़ाना बासमती राइस, जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है और 15 मिनट के लिए सोक करके रखेंगे। और अब मैंने यहाँ पर एक गैस पर कुकर चढ़ाया है गर्म होने के लिए। इसमें मैं दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ और जब ये ऑयल गर्म हो जाए अच्छे से इसको इस तरीके से स्प्रेड कर दें कुकर में। और इसमें मैं फ्राई कर ले रही हूँ ये सोया वरी। तो मैंने ये मिनी चंक्स लिए हैं और 10 मिनट के लिए मैंने गर्म पानी में भिगा करके रख लिया था। तो इन वरियों को अब हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने थोड़ा सा मीडियम कर लिया है और इसको शैलो फ्राई इस तरीके से हल्का सा कर लिया है। तो ये देखिए ये हो गया है, बस इसका कच्चापन दूर हो जाए इतना ही हम इसको फ्राई करेंगे। तो बस इसको अब हम निकाल लेते हैं। और अगर आप इसको नहीं डालना चाहते इस वरियों को तो आप इस प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हैं। तो इसके बाद मैंने ये कुकर में तेल डाल दिया है, लगभग तीन से चार चम्मच के करीब। और जब ये तेल गर्म हो जाए तब इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे, एक तेज पत्ता, एक स्टार और थोड़ा सा दालचीनी। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इन सभी से। थोड़ा सा सौते कर लेते हैं इसको इसी तरीके से। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने स्लाइस करके रखा है। और अब इसको थोड़ा सा पका लेते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, बस इस ये ट्रांसपेरेंट हो जाए उतना ही इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम ही रखा है और इसको फ्राई कर लेते हैं थोड़ा सा। तो ये देखिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो गया है प्याज। तो अब इसमें हम सब्जियां ऐड करेंगे। तो ये मैंने एक कप गोभी ली है, फ्लोरेट्स निकाल लिए हैं उसके। आधा कप मैंने यहाँ पर मटर लिया है और आलू मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के, जिसको मैंने थोड़ा मोटा मोटा ही काटा है। और साथ ही साथ मैं इसमें आधा कप बीन्स डाल रही हूँ। और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। आप इसमें अपने पसंद की सब्जियां ऐड कर सकते हैं, गाजर वगैरह भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें गाजर ऐड नहीं की है। तो बस इसको इस तरीके से मैंने मिक्स कर दिया है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक का पेस्ट, तो एक चम्मच मैंने डाला है। और दो चुटकी मैं इसमें हींग डाल दे रही हूँ। और अब इसको अच्छे से हमें भून लेना है। तो दो मिनट तक मैं इसे अच्छे से भून ले रही हूँ ताकि सब्जियाँ थोड़ी सी क्रंची हो जाए और जो जिंजर गार्लिक का फ्लेवर है वो भी निकल जाए। तो ये देखिए दो मिनट तक मैंने सब्जियों को अच्छे से भून लिया है। और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर और इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालना है।
और अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला लगभग एक चम्मच के करीब मैं इसमें डाल दे रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर आप चाहे तो थोड़ी सी रेड चिली पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने इसमें नहीं डाली है रेड चिली पाउडर। और एक मिनट के लिए सब्जियों को फिर से भून लेते हैं। और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ ये एक हरी मिर्च, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च डाल दें और इसको अच्छे से मिक्स कर दें। और इसके बाद मैं इसमें ये बड़ियाँ डाल दे रही हूँ जो हमने पहले से फ्राई करके रखे थे, और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं बड़ियों को। और ये देखिए कितना बढ़िया और कितना कलरफुल दिख रहा है ये। तो मिक्स करने के बाद में इसमें हम चावल रख डाल देते हैं जो हमने भिगो करके रखा था। एक्स्ट्रा पानी मैंने निकाल दिया है। और अब चावल को डालने के बाद में एक मिनट के लिए इसको हम अच्छे से भून लेते हैं। और ध्यान रखिए बहुत ज़्यादा नहीं इसको चलाना है, बीच-बीच में चलाएंगे नहीं तो चावल टूट सकता है। तो ये देखिए एक मिनट के लिए मैंने इसको अच्छे से भून लिया है, बहुत ही कलरफुल दिख रहा है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो अब इसमें हम पानी डाल देते हैं। तो मैंने ये डेढ़ बाउल पानी डाला है। तो ये एक कटोरी से मैंने एक कटोरी चावल लिया था, डेढ़ कटोरी मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और इसको अब अच्छे से चला देते हैं और चलाने के बाद ढक्कन लगा देते हैं और हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक इसको हम पका लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए एक सीटी आ गई है। गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पर बंद कर दे रही हूँ और अब इसको अपने आप ही ठंडा होने देते हैं, इसका प्रेशर अपने आप ही निकलने देते हैं। उसके बाद इसको हम ओपन करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये सारा प्रेशर निकल गया है। खोल करके ढक्कन इसको देख लेते हैं और ये देखिए कितनी बढ़िया ये हमारी पुलाव तैयार हुई है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसमें से। और एक फोक की हेल्प से इसको चेक कर लेते हैं। देखिए इतना बढ़िया पका है और एक एक दाना खिला खिला ये बना है। तो फोक की हेल्प से ही इसको हल्का हल्का सा इस तरीके से निकाल लेते हैं। बहुत ही हल्के हाथों से आप निकालें इसको, क्योंकि ये ज़्यादा गर्म है तो टूट भी सकता है, चिपक भी सकता है, इसलिए फोक की हेल्प से ही हल्के हल्के हाथों से इसको इस तरीके से करें। और नीचे से इसको निकालें ताकि जो नीचे के चावल हैं वो ओवर कुक ना हो जाएं। एकदम बढ़िया खिला खिला चावल बना है, देख ही सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। देखिए एकदम खिला खिला बना है, बहुत ही बढ़िया ये हमारा पुलाव तैयार हुआ है। रायते के साथ या फिर आप इसको दही के साथ एंजॉय कर सकते हैं। थोड़ी सी स्प्रिंकल कर देते हैं कटी हुई हरी धनिया, और आप चाहे तो इसका स्वाद बढ़ाने के लिए एक चम्मच देसी घी ऊपर से डाल करके खा सकते हैं। तो इस खिले खिले वेज पुलाव की रेसिपी को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैं मिलूंगी मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।